हेलो दोस्ट स्वागत है आपका दोस्टमित यूटूब चैनल में और आज मैं आपको बताने वाला हूँ क्या हमें क्रोना वाइरस का वैक्षिन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए और क्या इस के साइड इतना पेन हो और ने लगा कि वो अपने काम पे जाने के लिए भी असमर्थ हो गया थे उन्हें थोड़ा वोड़ा फीबर भी आ गया था और बोमेटिंग और स्टोमेच एच भी हो गया था तो एक चीज में बता दू ये एक नर्मल सा सिम्टम से जब करोना वायरस का वैक्सीन हमारे सारी में लगता है तो हमारे सारीर में कुछ immunity बिल्ड अप होती है इसके कारम से हमारे सरीर abnormal बिहेव करता है अब देखो इसलिए इस चीज से करोना वायरस की वैक्सीन से दरने की कोई भी जरूत नहीं है तो क्या ये कहना सच होगा या सही होगा कि हमें कुरोना भाइरस की भैक्सिन का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है तो ये कहना बिल्कुल भी गलत होगा दोस्तों क्योंकि कुरोना भाइरस की भैक्सिन का पहला साइड इफेक्ट हमें नौर्वे में देखने को मिला जिसमें से 4 health worker को blood clotting की समस्या देखने को मिली जिसमें से 2 लोगों की मृत्ती हो गई उसी तरह Denmark में अभी एक आदमी की मृत्ती हो गई Italy में अभी एक महिला की मृत्ती हो गई और UK में 7 लोगों की मौत अभी तक blood clotting से हो चुकी है तो डरने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि ब्रिटिस हेल्थ रेगुलेटर के हिसाब से धाय लाख लोगों को अगर कुरोना भायरस का भैक्सिन लग रहा है तो उसमें से possibility एक आदमी कह कि उसे blood clotting की समस्या देखने को मिल सकती है और एक interesting fact मैं ये बता दो कि अभी तक इंडिया में एक भी blood clotting की मामले दर्ज नहीं हुए अब क्या पता सरकार हम से ये data छीपा रही है कि सचाई है ये मैं नहीं जानता और एक चीज और अभी तक जो blood clotting की मामले सामने आए उसमें से उन एज ग्रूप की सामने आए है जो 40 बर्स से नीचे थी और एक interesting fact मैं ये बता दो कि अभी तक इस्ट्राजेनिका जिन जिन को लगा है उसमें से blood clotting की समस्या उनको ही जम्मा देखने को मिली जुसकी एज ग्रूप 40 से कम है अभी तक worldwide में जिसको भी एस्ट्राजेनिका लगा है उससे 40 बर्स के उपर के लोग को blood clotting की समस्या देखने को नहीं मिली हैं और मैं आपको बता दो क्रोणा भाईरस को completely cure करने के लिए हमें दो में भैक्सिन लगवानी परती है एक है एस्ट्राजेनिका एक है कोवी सील्ड और अभी तक कोवी सील्ड का एक भी side effect देखने को नहीं मिले मत्र हमें एस्ट्राजेनिका की side effect देखने को मिलें और इस side effect को देखके बहुत सारे देशों ने 10-12 देशों ने इसे अपनी देश में temporarily banned कर दिया है जिसमें से UK है, डेनमार्क है, इटाली है, अस्ट्रेलिया है जिन्होंने अभी तक क्रोणा भाईरस की भैक्सिन पर बैन लगा दिया है ट्रेम्परोरली तो क्या हमारे देश में भी क्रोणा भाईरस का भैक्सिन टेम्परोरली बैन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, ये चीज आपके मन में question उठ रहा हूँ और एक चीज न्यूज में बहुत सारी चीज अफ़ाई फैल के आ रहे हैं कि क्रोणा भाईरस का भैक्सिन काम है नहीं करता तो मैं एक चीज बता दूँ जो एक क्रोणा भाईरस का भैक्सिन का जो probability है क्योर करने का वो 94 तू 95 परसेंट है यानि कि 100 लोगों को लगेगा तो इंजेक्शन लगवाने के बाद आपको क्रोणा भाईरस हो भी गया तभी आपको हॉस्पिटल जाने की और डेथ होने की probability एकदम जीरू हो जाती है इसलिए आप इन अफ़वाव में पढ़के क्रोणा भाईरस भैक्सिन से नाता मत तोड़िए अगर आपी स्टुडेंट ह आप एक अच्छे इंसान है तो इस वीडियो को जरूर से जरूर दूसरों लोगों को भी शेयर कीजिएगा कि जिससे दूसरों लोगों को भी यह knowledge मिले और क्रोणा भाईरस के भैक्सिन वो लगवाएं तो आज के लिए बस इतना है आपसे हम कल मिलेंगे तब तक लिए दूड़ बाई